क्या कर लेते हैं के मेरा क्लाइंट पहले से ही मेंटली टॉर्मेंट में है परेशान है उसके साइकलोजीकल जो इशूर जो है उसके साथ हो चुके हैं दो तीन लाइन तो लगा रखी है और क्या लाइन ऐसे लगा रखी है या जो रिक्षे पे जिस जो जा रही होती भी भी उसी को भी बना लेते थे अस्सलाम अलेकुम दोस्तों दोस्तों सिमा के आयाशी का हो गया अंत जी हा दोस्तों घुलाँ हैदर के हाथ लग गया एक बहुत बड़ा सब़ुत और वो सब़ुत क्या है वो अभी इस वीडियो के अंदर में खुलासा करूँगा दोस्तो अब आप हो जाओ रेडी हीव के दोस्तो अब बॉर्डर पार करके गुलाम हैदर सहाब अब इंडिया को आने वाले है जी हाँ दोस्तो आज मैं बात करूगा सिर्फ और सिर्फ गुलाम हैदर सहाब के बारे में और सिमा भगोडी आयाश औरत के बारे में जी हाँ दोस्तो जैसा कि आप यह बात बहुत अच्छे से जानती होगे कि गुलाम हैदर सहाब ने पाकिस्तान आकर इस सीमा भगोडी पर बहुत बड़ी कारवाई कर दी है जिसके वज़े से ये इलीगल औरत सीमा भगोडी बहुत जादा डर चुकी है जी हा दोस्तो ये नापाक औरत अब बहुत जादा परिशान है इसको रातों को नीन नहीं आ रही है और लपो सचिन की तोब बची कुछी हवा भी निकल चुकी है त्योंकि मेरी पहरे दोस्तो गुलाम हैदर के हाथ बहुत बड़ा सबुद लग चुका है जी दोस्तो इस वीडियो में आज आप देखोगे एक बाप की तड़प अपने बच्चों के लिए जी दोस्तो एक बात मुझको ये समझ में नहीं आती कि वो लोग इस तरह के लोग है जो इस सीमा को सपोर्ट करते हैं उन लोगों को ये बात दिखाई नहीं देती कि ये सीमा कितने लोगों के जिन्दगी बरबाद करके भाग कर आई है पाकिस्तान से पाकिस्तान के लोग अब इस पर थू थू कर रहे है मेरे दोस्तो पती को छोड़ो आप ये सोच कर देखो कि ये औरत अपने मुलक पाकिस्तान की नहीं हुई तो क्या ये हमारे देश की हो सकती है ये उन लोगों की बहुत बड़ी भूल है जो लोग इस सीमा भगोडी को सपोर्ट करते है दोस्तो मगर अब गुलाम हैदर सहाब इंडिया को आ रहे है अपने बच्चों को लेकर चले जाएगी पाकिस्तान को और अब वो दिन दूर नहीं है अब मैं आपको बिलकुल नई लाइव वीडियो दिखाने जा रहा हूँ जिसको देखकर आप सब हैरत में पड़ जाएगी और ये लाइव वीडियो है वुलाम हैदर के वकिल सहाब का और एपी सिंग का दोस्तों ये लाइव वीडियो बहुत ही जादा धहमाकेदार है मगर दोस्तों ये वीडियो दिखाने से पहले मेरी आप से गुजारिश है आज का मेरा ये वीडियो पुरा आखे तक जरूर देखना और अगर आप मेरे चैनल पर नहीं आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना साथ हे साथ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करना चलिए दोस्तों सबसे पहले आप ये वीडियो देख लीजिए तो आगे मैं आप से इस टॉफिक पर भात करते हो बच्चे मेन लगते जिगर IV बन गया है धंदा रिक्षा चला के पहले बीवियां को रकते थे या जो रिक्षे पर जिस जो जा रही होती दखिया को भी बना लेती थे यहां इसे कर लेते हैं और अब उन्होंने बना लिया है इसको अच्छा मिलिया उन्हें काम सीमा के नाम से सीमा के नाम से शोरत में लिए गुदालिश करना चाहता हूँ और मैं इस वीडियो के गाम के जरिये हिंदुस्तान की तमाम अदालतों को हिंदुस्तान की तमाम ला एंफोर्स्मेंट एजनसीज को हिंदुस्तान की तमाम जो भी एजनसीज हैं हिंदुस्तान की जतने भी त्रेट शू कर रहा है हम खुमकिया दे रहा है और इसके लिए नाजबा अल्पा जो ईो है वह स्कूमाब कर रहा है तो इसलिए मैं ये गुजारश करना चाहता हूँ तो हिंदुस्तान की त्माम एदारों को, हिंदुस्तान की आन्डियर मिनिस्ट्री को तमाम रेलेंट डेपार्टमेंट को के मेरा क्लाइंट पहले से ही मेंटली टॉर्मेंट में है परेशान है उसके साइकलोजिकल जो इशूस जो हैं उसके साथ हो चुके हैं जो सीमा ने उसके बीबी सीमा ने उसके साथ ये जो किरिमनल टिक किया बच्चे लेके किसी दूसरे म चली गई उसके बाद भी जो सीमा का जो बकीर है जो एपी सिंग साब उनका नाम है वो मेरे क्लाइंट के बारे में सोशल मीडिया पर मैनिस्टी मीडिया पर जाके ठ्रेट इशू कर रहा है उनके लिए नाजबा अलफाज जो है इस्तमाल कर रहा है और उनकी जो है दीफे के आप अपने शेरी को वो समझाएं के उनके इस किरिमनल एक्ट डिफे मेशन एक्ड की वज़ा से मेरा क्लाइंट जो है में प्रयर डिज्मेंट में है जो सको बड़ा थ्रेट हो रहा है सोसाइटी में भी उसकी बड़ी डिफे मेशन हो रही है मुक्तलिक तरीके से वो खुशिश कर रहा है कि उसको लुफसान को जाने की कोशिश करें तो मेरी ये गदारिश है कि आप अपने शहरी को समझाएं और हिंदुस्तान की बार काउंसल को, बार एसोसियेशन को हिंदुस्तान की तमाम मुजब जजज साहिबान को मैं ये गुजारिश करता हूं कि आप अपने शहरी को वकील को सोशल साइट्स पर मेरी क्लाइंट के लिए नाजबा अलफाज इस्तमाल करने से रोकें, उनको डीफेम करने से रोकें, उनको जो है ठ्रेट देने से रोकें ताके मेरा क्लाइंट जो है मेंटली टार्मेट से बाहर निकल सके, मेरी इसके साथ दुस्तान के तमाम मेशारियों से भी गुजारिश है कि काईटली आप जो है गुलाम हेदर की सपोर्ट में भी खड़े हो ताके यह जोहिसानाट का जो जोगय से यह साल्व होने की लिग तरफ जाए ताके यह परसीडन होने से यह बज जाए क्योंकि अगर यह केस साल्व नहीं हूआ तो एक प्रसीडन बन जाएगा और फिर्सीडन यह बड़ा खराफ बने alethey का जो सिर्फ जो एक्शन है वो जरूर उठाएं ताकि जो केसे वो साल्व होने की तरफ जाये और जो मेरा क्लाइंट है उसके इकलाब थ्रेट कीशु हो रहे हैं टेफिमेशन डेमेज़ नी जो हो रही है वो रोकी जा सके देखें मेरा क्लाइंट जो है तो पैले से मेंटली तो आप से बस यह गुदारिश करनी थी कि काइंडली आप इस केस को जो है इस फ्रेट्स को रोकें में जो लाने की कोशिश की जा रही है मेरे क्लाइट को रोकी जासे करना जेर सारा खायर रखेगा रोशन अर्याजीम को इजाज़त दीजेगा दोस्तों सात्यों जैसा कि और इसके पास बच्चे तो रहने ही नहीं चाहिए क्योंके दोस्तों यह सीमा भगोडी बच्चों की जिन्दगी बरबात कर रही है दोस्तों अब गुलाम हैदर साहब बहुत जल्द इंडिया को आ जाएगी और अपने बच्चों को लेकर पाकिस्तान को जाएगी क्योंके दोस्तों यह अयाश औरत सीमा अपनी अयाशी के लिए अपने बच्चों की जिन्दगी बरबात कर चुकी है दोस्तों आपकी क्या राय है इस वीडियो के बारे में मुझको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताना दोस्तों आज कि इस वीडियो में बस इतना ही मैं पिर मिलूग आपसे ऐसे किसी दूसरी वीडियो के साथ तब तक के लिए अल्ला हापिस।